Guys welcome to Gyanear. दोस्तों जानेंगे patch test क्या होता है। आपने अक्सर सुना होगा कई तरह के कॉस्मेटिक प्रोडक्ट यूज़ करने से पहले लोग कहते हैं patch test कर लेना, कई लोग जानते भी हैं, लेकिन यहाँ पे मैं कुछ अलग से एक इन्फॉर्मेशन भी दूंगा साथ में जो कि मेडिकल से जुड़ी हुई है। तो होता क्या है patch test, मतलब कि कोई भी चीज़ जो कि पैच के रूप में आपकी स्किन पर लगाई जाती है, कोई भी केमिकल, कोई भी कॉस्मेटिक आइटम अगर आप यूज़ कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि भाई आपको सूट करेगा नहीं करेगा, आपको नुकसान तो नहीं पहुंचाएगा या रिएक्शन वगैरह तो नहीं करेगा, तो उससे पहले ये करते हैं कोशिश कि भाई आप patch test कर लो एक। तो patch test से ये पता चल जाता है कि आपको ये प्रोडक्ट सूट करेगा, तो आप इसे अपने चेहरे पर लगा सकते हैं, बॉडी में कहीं पर भी लगा सकते हैं। तो नॉर्मली जो कॉस्मेटिक्स आइटम आते हैं जो महिलाएं यूज़ करती हैं, उनके लिए patch test के दो तरीके होते हैं कि वो जो क्रीम होती है, जो कोई भी पाउडर है या कोई तेल है, उसे अपना जो कोहनी होती है, एल्बो, यहाँ पे ये स्किन सबसे नाजुक होती है, जस्ट लाइक इन अपने फेस की स्किन की तरह, तो यहाँ पे उसको लगाते हैं, थोड़ी देर के लिए रब करते हैं और बैंडेज वगैरह लगा लेते हैं ताकि पानी वगैरह ना लगे, उसको 24 घंटे के लिए छोड़ते हैं। अब 24 घंटे में पता चल जाता है कि भाई वो केमिकल, वो क्रीम आपको कितना हार्मफुल है, कितना सूटेबल है। तो 24 घंटे तक लगा रहने देते हैं। यहाँ की स्किन में इरिटेशन, स्वेलिंग, इचिंग, खुजली चलना, ये सब होगा तो आप उसको नहीं लगाएंगे, तो ये patch test हो गया। दूसरा ये होता है कई बार लोग क्रीम वगैरह यहाँ कान के पिछले हिस्से में भी लगाते हैं, यहाँ कान के पीछे, तो अगर कोई सूजन वगैरह आएगी या पिंपल वगैरह उठेगा तो वो पीछे रहेगा, तो वो भी एक तरीका होता है। लेकिन यहाँ पे अगर बात की जाए मेडिकल में भी patch test होता है, तो उसे बोलते हैं एलर्जी का patch test. अब कई लोग होते हैं जिनको एलर्जी होती है, कई लंबे लंबे समय से एलर्जी है उनको, सब तरह की दवाइयाँ खा ली, लीवोसिट्रिजिन वगैरह, सिट्रिजिन, फेनिलेफ्रिन, हर तरह की दवाई, लेकिन उनकी एलर्जी ख़त्म नहीं हो रही है, ठीक है ना। फिर डॉक्टर बोलते हैं आप allergy test करा लें, ब्लड टेस्ट होते हैं कुछ, फिर होता है एक patch test. अब patch test में क्या होता है, एलर्जी के patch test में क्या होता है कि पैच रहता है, उसमें कुछ बॉक्सेस रहते हैं, छोटे छोटे खाने रहते हैं, उनमें उन केमिकल्स को डाला जाता है जो आपके ऊपर टेस्ट करना होते हैं। या एलर्जी के अलावा भी नॉर्मली जो दवाइयाँ चल रही होती हैं, किसी भी दवाई को आपको यूज़ करना है, एंटीबायोटिक या स्टेरॉयड, वो आपको सूटेबल है या नहीं, तो उनको चेक करने के लिए भी उनका थोड़ा थोड़ा मात्रा इसमें डाल दी जाती है। तो फिर यही पैच आपकी पीठ पर, बैक पर आपको चिपका देते हैं और कुछ समय के लिए छोड़ देते हैं। उनका पूरा का पूरा डेटा डॉक्टर के पास रहता है। और जो एलर्जी वाला patch test है ये सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर ही करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी खाने होते हैं उनमें अलग अलग तरह के केमिकल्स हो सकते हैं, अलग अलग तरह के एंटीबायोटिक्स हो सकते हैं, इन सब का रिएक्शन आपकी बॉडी पर दिखता है कुछ इस तरह से। फिर डॉक्टर को ये मालूम पड़ जाता है, डॉक्टर या डर्माटोलॉजिस्ट को ये पता चल जाता है कि भाई आपको कौन सी चीज़ सूटेबल है और कौन सी नहीं है।
तो फिर इससे दो चीज़ें पता चल जाती हैं कि आपको किस पदार्थ से एलर्जी है और किस तरह की दवाई आपको सूट करेगी। तो यही होता है दोस्तों patch test और allergy patch test. I hope आप समझ गए होंगे। समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें। आप में से कई लोग मेरे वीडियोस को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो देखो सब्सक्राइब करने में पैसे नहीं लगते, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और आपको इस तरह के वीडियोस और मिलते रहेंगे। तो प्लीज़ से डू सब्सक्राइब. ठीक, तो आप देख रहे थे Gyanear the medical channel, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।